चलिए बच्चों अब हम कैलकुलेट करते हैं electric potential at a point due to a point charge, right? फिर due to two, due to three, due to n. अब फिर से याद दिलाता हूं, ये मैंने यहां पे लिखा है कि कैसे कैलकुलेट करते हैं electric potential at a point. आपको वर्क डन कैलकुलेट करना होगा यूनिट चार्ज को इन्फिनिटी से एक पॉइंट तक लाने में इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट। फिगर को देखो, ये एक चार्ज है, <clears throat> अब इसके बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा बच्चों, राइट। इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर मैंने एक पॉइंट ए सेलेक्ट किया है जहां पोटेंशियल निकालना है। मैं निकाल के दूंगा पोटेंशियल कितना होगा इस पॉइंट पे, राइट। और ये ए कितना दूर है चार्ज से, आर के फासले पे। अब कैसे मैं यहां पे पोटेंशियल कैलकुलेट करूंगा, याद, याद रखिए बच्चों, इन्फिनिटी से एक यूनिट चार्ज को, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को लाना होगा यहां तक अगेंस्ट द फील्ड, राइट। जो वर्क मैं करूंगा इस यूनिट चार्ज, पॉजिटिव चार्ज को इन्फिनिटी से यहां तक लाने में, वो ऐसे लिखते हैं, लिखते हैं कि नहीं, वो work done per unit charge मुझे इस पॉइंट पे देगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। Is okay? तो चलिए जरा करते हैं शुरू। देखो बच्चों क्या करूंगा मैं, मैं इस चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट यहां पे सेलेक्ट करता हूं और इस पॉइंट का नाम मैं देता हूं, चलिए कुछ भी नाम देते हैं, सी। और यहां पे मैं एक यूनिट चार्ज रखता हूं, पॉजिटिव यूनिट चार्ज, जो कि इस चार्ज से एक्स के फासले पे है। इस तरह समझना, पॉइंट सी पे एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज रखा मैंने इस सोर्स चार्ज के फील्ड के अंदर, और ये कितना दूर है चार्ज से, एक्स। बोलो बच्चों क्या इस चार्ज और इस चार्ज के बीच फोर्स होगी? डेफिनेटली होगी, and that force can be calculated by using Coulomb's law. वो होगी one by four pi epsilon naught Q into Q, this is Q how much, one, one by x square, which can be written as 1 by 4 pi epsilon naught Q by x square. यहां पे जो मैंने यूनिट पॉजिटिव चार्ज रखा इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, इसके इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जो x दूर है यहां से, तो कितनी फोर्स होगी इस पर, ये निकली। अब बच्चों ये फोर्स इसको क्या करेगी, रिपेल बाहर की ओर भागेगी, इसको भगाएगी बाहर की ओर। लेकिन हमें बच्चों इसको भागने नहीं देना है। हमें क्या करना होगा, इतनी फोर्स इसको लगाएंगे तो थोड़ा अंदर की ओर, थोड़ा सा लाएंगे अंदर, मान लो सी से डी, और कितना मैंने डिस्प्लेस किया, मान लो डी एक्स, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट को लिखते हैं डी एक्स। सी से डी तक मैंने लाया, ये फोर्स लगाई मैंने, लगाई कि नहीं इतनी फोर्स, क्योंकि इतनी फोर्स इस चार्ज, यूनिट चार्ज को यहाँ लगेगी जिससे ये बाहर जाएगा, लेकिन मैं इसको बाहर जाने नहीं दूँगा। सेम फोर्स मैं लगाऊँगा और लाऊँगा सी से डी, फील्ड के अगेंस्ट आ रहा हूँ, राइट, फील्ड आपका बाहर की ओर है लेकिन मैं अगेंस्ट आ रहा हूँ। तो कितना मैंने इस यूनिट चार्ज को लाया, सी से डी, कितना डिस्प्लेस किया, डी एक्स। तो क्या मैंने कुछ वर्क किया? हाँ, स्मॉल वर्क किया, और वो स्मॉल वर्क हम लिखेंगे डी डब्ल्यू से, फार्मूला वही लगेगा, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। बोलो आपने कितनी फोर्स लगाई, ये one by four pi epsilon naught Q by X square into displacement आपकी क्या है, यहाँ से यहाँ डी एक्स। Is clear? तो ये किया मैंने वर्क एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को कहाँ से कहाँ तक लेने में, सी से डी। याद रखो आपने वर्क डन करना है यूनिट चार्ज को इन्फिनिटी से ए तक लाने में। अब आप क्या करोगे, सिंपल याद रखना बच्चों, हम इन्फिनिटी से ए तक जितना भी ये रास्ता है, इन्फिनिटी से यहाँ तक जितनी भी दूरी है, हम उस पूरे पाथ को बांटेंगे स्मॉल स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स में। स्मॉल, ये एक स्मॉल डिस्प्लेसमेंट है डी एक्स, इन्फिनिटी से ए तक कितने स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स बनेंगी, बहुत सारी, राइट। तो उन सबको मैं ऐड जब करूँगा, स्मॉल स्मॉल वर्क में निकालूँगा इन्फिनिटी से यहाँ तक ए से ही, तो सारे स्मॉल वर्क को जब ऐड करेंगे तो क्या निकलेगा, टोटल वर्क। उसके लिए हमारे पास बेस्ट तरीका है, हम इस स्मॉल वर्क डन को इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट लगाएँगे infinity to x, sorry infinity to a, a पे ए कितना दूर है, आर। तो therefore total work done in bringing a unit positive charge from infinity to A, तो क्या करेंगे, इसको करना पड़ेगा इंटीग्रल डी डब्ल्यू, इंटीग्रल में सम, समेशन, इंटीग्रल ये सारा Q by four pi epsilon naught x square into d x. शाबाश, लिमिट्स लगाओ, कहाँ से लाना है, इन्फिनिटी से कहाँ तक, आर, क्योंकि आर जो है इस पॉइंट का डिस्टेंस बता रहे हैं चार्ज से, इस पॉइंट पे आपने पोटेंशियल निकालना है, तो ये पॉइंट कितना दूर है इस चार्ज से, आर, तो इन्फिनिटी से आपने यूनिट चार्ज लाया कहाँ तक, आर तक। कमान करो सॉल्व तो हो जाएगा बच्चों। What is integral dW? W, total work done in bringing a unit charge from infinity to A against the field will be equal to constant terms outside Q by four pi epsilon naught integral क्या बचा? One by x square into d x limits infinity to R बच्चों ज़रा इसको मैं फिर आगे सॉल्व करूँगा। Q by four pi epsilon naught बच्चों इस वन बाई एक्स स्क्वायर को लिखेंगे x raise power minus two into d x लिख सकते हैं? इसको न्यूमरेटर में लाए मैंने। लिमिट्स इन्फिनिटी टू आर ठीक है यहाँ तक बच्चों? अब यहाँ पे इंटीग्रेशन का फार्मूला ये वाला हम यूज़ करेंगे। Integral x raise power n into d x ये पढ़ा है इलेवंथ में। और ये बराबर होता है x raise power n plus one by n plus one ये मैं यूज़ यहाँ पे करूँगा। एन क्या है मेरा? माइनस टू है ना? X raise power n into d x right तो चलिए implies total work done in bringing a unit charge from infinity to a point आएगा Q by four pi epsilon naught. शाबाश बच्चों, जब इंटीग्रेशन को हम खोलते हैं तो मॉड लगाते हैं। X raise power minus two plus one minus two plus one लगाया मैंने फार्मूला इंटीग्रेशन का, और लिमिट्स यहाँ जाएँगी इन्फिनिटी टू आर। चलिए आगे बढ़िए बच्चों, यहाँ पे देखो ये माइनस टू प्लस वन क्या आएगा? माइनस माइनस बाहर आएगा, सो ये आएगा minus Q by four pi epsilon naught, inside बचेगा x raise power minus one, और लिमिट्स आएँगी infinity to R. Further total work done minus Q by four pi epsilon naught. बच्चों क्या एक्स रेज पर माइनस वन को वन बाई एक्स लिखा जा सकता है? लिखा जा सकता है, यस। तो ये आएगा, यहाँ लिमिट्स लगेंगी इन्फिनिटी टू आर। लगाओ बच्चों आप लिमिट्स, एक्स की जगह अपर लिमिट, फिर माइनस एक्स की जगह लोअर लिमिट, ये आपने पढ़ा है इलेवंथ में इंटीग्रेशन में। Minus Q by four pi epsilon naught, लगाओ जी लिमिट्स, वन अपॉन अब एक्स की जगह आर, फार्मूले फार्मूले का माइनस वन अपॉन एक्स की जगह इन्फिनिटी।
राइट। सो ये आया बच्चों, कितना आएगा ये? Minus one by four pi epsilon naught Q by R. ठीक है बच्चों, वन बाई इंफिनिटी क्या होता है? जीरो। ये वर्क डन जो मैंने किया बच्चों, ये वर्क डन मैंने यूनिट चार्ज को यहाँ देखे ऊपर, यूनिट चार्ज पॉजिटिव चार्ज को इंफिनिटी से यहाँ तक लाने में जो मैंने वर्क किया वो ये वर्क है, और ये मेजर करेगा वी कहाँ पे? At A. So this is potential at A. कितना? Minus one by four pi epsilon naught Q by R. So ये होगा बच्चों आपका potential at a point due to a point charge. ठीक है बच्चों, यहाँ पे असल में बच्चों कैपिटल क्यू है ये, राइट। बच्चों यहाँ एक पॉइंट पे मैं आपको थोड़ा सा करेक्शन कर लेता हूँ। देखो बच्चों, मैंने ये जो स्मॉल वर्क यहाँ कैलकुलेट किया था ना, जो ही मैंने यहाँ पे रखा था unit positive charge, unit positive charge यहाँ पे जो ही रखा मैंने, तो इस चार्ज की वजह से उस पर फोर्स ऑफ रिपल्शन एक्ट करेगी, और वो फोर्स ऑफ रिपल्शन मैंने ये निकाली एफ ये। अब मैंने अगेंस्ट रिपल्शन आना है, मैंने फोर्स ऑफ रिपल्शन के अगेंस्ट फोर्स लगानी होगी अंदर लाने के लिए, इसलिए बच्चों मुझे यहाँ माइनस यूज करना पड़ेगा। यानी आपने जो फोर्स सी से डी की तरफ लगानी होगी, इतनी फोर्स लगानी होगी तो माइनस अपोजिट, तो लीजिए माइनस आपने साथ साथ चलाना है, तो ये माइनस साथ साथ चलेगा, माइनस साथ साथ ही चलेगा सबके। हाँ, अब देखिए ये जो माइनस है, ये माइनस और ये माइनस अब हो जाएगा प्लस, ये प्लस, तो पोटेंशियल आपका प्लस आएगा। फिर देखिए, फिर देखिए जरा बच्चों, जो मैं, पहले मैंने एक पॉइंट चार्ज लिया क्यू, और इसके इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट ए सेलेक्ट किया जो आर के फासले पे है, यहाँ पे पोटेंशियल निकालना था, और उसको तरीका क्या है, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इन्फिनिटी से यहाँ तक लाना होगा against the repulsion, against the against the electric field, तो उसके लिए वर्क करना पड़ेगा बच्चों। तो हमने क्या किया, हमने पहले एक पॉइंट सी लिया फील्ड के अंदर और यहाँ यूनिट पॉजिटिव चार्ज रखा, डेफिनेटली उस पर फोर्स ऑफ रिपल्शन एक्ट होगी, कितनी फोर्स होगी यूजिंग कूलम्ब्स लॉ, तो ये फोर्स होगी।
अब इतनी ही फोर्स लगानी होगी मुझे अंदर के लिए, और मैंने सी से डी तक लाया इसको, कितना डिस्प्लेस किया? डी एक्स। तो क्या मैंने स्मॉल वर्क किया? हाँ, तो स्मॉल वर्क क्या लिखते हैं? डी डब्ल्यू माइनस के साथ। आप अगेंस्ट फोर्स ऑफ रिपल्शन इसको ला रहे हो, तो ये माइनस एफ की वैल्यू लगाओ, ये यहाँ पे एस डिस्प्लेसमेंट सी से डी डी एक्स हो गया। तो मैंने स्मॉल वर्क किया एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को सी से डी तक लाने में, लेकिन मैंने इन्फिनिटी से ए तक लाना है, तो कितना वर्क करूंगा? उसके लिए बेस्ट मेथड है कौन सा? इंटीग्रेशन का। तो इंटीग्रेट करो इस स्मॉल वर्क को, स्मॉल वर्क को इंटीग्रेट करो तो टोटल वर्क निकलेगा। कहां से कहां लाना है unit positive charge? Infinity to R. तो ये किया मैंने, कांस्टेंट आउटसाइड, इनसाइड बचा वन बाई एक्स स्क्वायर। ये वन बाई एक्स स्क्वायर को लिखा जा सकता है एक्स पर माइनस टू। लगाइए ये वाला, ये वाला इंटीग्रेशन का फार्मूला। तो जब मैंने ये फार्मूला लगाया तो आपके सामने ये आ गया, तो ये minus two plus one minus one हो गया, माइनस वन माइनस प्लस हो गया, बाकी सेम। यहाँ बचा x raise पर minus one, x raise पर माइनस वन को हम लिखेंगे बच्चों वन बचो वन बाई एक्स, फिर लिमिट लगाएंगे upper limit minus lower limit. तो ये टोटल वर्क डन एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इन्फिनिटी से ए तक लाने में ये लगा, और ये मेजर करेगा electric potential at A. So this will be one by four pi epsilon naught Q by R. गौर से देखो बच्चों, electric potential is directly proportional to Q, नहीं एट ए पॉइंट, उसका मतलब चार्ज ज्यादा होगा, स्ट्रॉन्गर चार्ज होगा, तो एट ए पॉइंट पोटेंशियल भी स्ट्रांग होगा। Number two, potential at a point is inversely proportional to R. क्या बच्चों मतलब इसका कि नजदीक नजदीक चार्ज के नजदीक आते जाओगे पोटेंशियल बढ़ता जाएगा, दूर जाओगे तो क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा। तो ये दो चीजें। तो अगर मैं ग्राफ प्लाट करूं पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस, एक साइड हम आर लेंगे, एक साइड we लेंगे, तो आपका ग्राफ बच्चों ऐसे डाउन होगा, ऐसे ऐसे कम होगा। सो जो जो आर आप दूर दूर जा रहे हो, आर बढ़ाते जाओगे, वी आपका कम होता जाएगा। So this is all about potential at a point due to point charge. इसी तरीके से बच्चों अब हम समझेंगे potential at a point due to two oblique N charges. Potential at a point due to single charge हमने सीखा। अब अगर हमारे पास दो चार्जेस हैं और एक पॉइंट पे पोटेंशियल निकालना है, ए पॉइंट पे, तो सिंपल होगा। अब लीजिए क्यू वन है, कितना दूर है पॉइंट ए से आर वन, क्यू टू है, कितना दूर है ए से are to. तो यहाँ पे टोटल पोटेंशियल कितना होगा, हम क्या करेंगे, हम क्यू टू को भूल जाएंगे। ए पॉइंट पे इस चार्ज का पोटेंशियल कितना होगा, V one, one by four pi epsilon naught. हाँ अभी किया Q one by R one, right, जो अभी सीखा आपने पीछे यही। अब इसको भूल जाओ। अब potential at A due to second charge कितना होगा, V two, one by four pi epsilon naught Q two by R two. Total potential आपने टोटल यहां पे बोलना है, तो principle of superposition of potential use करो। टोटल पोटेंशियल सबका सिंपल सम, ऐड करना होगा इन दोनों को because they are scalars, तो सिंपल सम करना होगा। तो इस तरीके से जब हम ऐड करेंगे तो one by four pi epsilon naught Q one by R one plus one by four pi epsilon naught Q two by R two. So this will be 1 by 4 pi epsilon naught common, ये आएगा Q1 by R1 plus Q2 by R2. That's all. अब अगर हमारे पास n चार्जेस हों, जैसे अब Q1 था, Q2, अब हमारे पास dash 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 Qn, जो कि यहां से कितना दूर है, लीजिए उसको लिखेंगे Rn। तो बोले क्या करोगे, सेम V1 ये आएगा, फिर V2 आएगा, फिर V3, फिर V4, तो Vn कितना आएगा बच्चों, शाबाश, इसी को देख के बोलो one by four pi epsilon naught Q N by R N. Simple. तो करो टोटल अब इस पॉइंट पे due to N charges potential कितना होगा, करो use principle of superposition of potentials. तो लिखेंगे V is equal to V one plus V two plus V three plus dash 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 plus V N. तो बच्चों इसी को ऐड करना है plus dash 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 dash, तो लिखेंगे plus one by four pi epsilon naught Q N by R N. तो इसको मैं ब्रैकेट हटा दूंगा, आएगा plus Q three by R three plus dash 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 Q N by R N. Is clear? Right. तो इस तरीके से बच्चों ये है। अगर मैं अब इसको शॉर्ट में लिखना चाहूं तो one by four pi epsilon naught summation Q I by R I. बच्चों देखना जरा, Q I by R I, I is equal to one to N. देखो समेशन मतलब सम, क्यू आई, आई को वैल्यू देनी होगी one to N, Q one by R one, I को वन दे दो तो आएगा Q one by R one, Q one by R one, summation का मतलब सम करना है, प्लस फिर क्या आएगा two, Q two by R two, Q two by R two, फिर plus Q three by R three, last कहां तक जाना है, एन देना है आई को, so Q N by R N वही है। So this will be the total potential at a point due to n charges. Is clear? Thank you very much.